तो जैसे brands के तिरफ से ऐपको हर बार एक नया series देखने को मिल जाता है ठीक हुए ऐसे ही Samsung के तिरफ से आपको एक नया series देखने को मिल जाएगा जिसका नाम है Samsung Galaxy F series तो इस series में आपको एक नया smartphone बोहाँती जल्द इंडिया की अंदर मिल जाएगा और यह जो सिरीज है only for India होने वाला है जिसके अंदर आपको Samsung Galaxy F41 के नाम से एक नया स्मार्टफोन देखने को मिल जाएगा और इस फोन का डिजाइन आपको बिलकुल वही सेम मिलेगा जैसे आपको Samsung Galaxy M सिरीज में देखने को मलता है यानि कि आपको पीछे वही सिमिलर डिजाइन मिलेगा वही सिमिलर कटाउट देखने को मिलेगा कैमरे के लिए और जो टेक्स्टर है यह आपको थोड़ा सा अलग देखने को मल सकता है और इस फोन के डिस्प्ले के बारें बात करें तो Samsung Galaxy F41 के अंदर आपको 6.5 इंच का Full HD Plus Super AMOLED डिस्प्ले का सपोर्ट मिलेगा और साथ में यहाँ पर आपको पीछे फिंगर पिन्स सेंसर देखने को मिल जाएगा और इस बार आपको यहाँ पर एक Infinity-U डिजाइन के साथ नौच देखने को मिलेगा फ्रेंट सेलफी केमडे के लिए और बात करें इसके प्रोसेसर के बारे में तो साथ आपको याद होगा कि Samsung के हर एक स्मार्ट फोन में यानिकी Samsung के जितने मिट्रेंज स्मार्ट फोन जहें उन सबी में आपको एक ही प्रोसेसर देखने को मिल जाता है और वो है एक Xenos 9611 का तो इस बार भी इस फोन में आपको वही सेम प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा जो उतना भी कुछ खास नहीं है मतलब इसमें आपको उतना भी प्रोसेसर देखने को नहीं मिलेगा और इसे के साथ इस फोन में आपको 6GB RAM, 8GB RAM, 64GB का इंटरलन स्टोरेज और 128GB का इंटरलन स्टोरेज देखने को मिल जाएगा और कैमरी की बात करें तो इस बार Samsung Galaxy F41 के अंदर आपको 64 में पिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटप देखने को मिल जाएगा जी हाँ इस बार आपको पीछे squareE cutout के अंदर ट्रिपल कैमरा सेटप मिलेगा जिसमें main camera lens आपको 64 में पिक्सल का मिलेगा 8 में पिक्सल का wide angle lens देखने को मिलेगा और third में आपको 5 में पिक्सल का depth sensor देखने को मिल जाएगा और front camera की बात करें तो यहांपर आपको 32 MP का front selfie camera मिलेगा और वो भी यूसेफ notch के साथ और बात करें इसके battery के बारे में तो इस बढ़ इस phone में आपको 6000 mAh का big battery देखने को मिलेगा साथ में 15W का fast charging का support भी आपको इस phone में मिल जाएगा तो देखे अगर हम battery या फिर display के बारें बात करें तो Samsung इसमें पीछे बिल्कुल नहीं है क्योंकि इसमें बाकी phones के मुकाबले बहुत ही अच्छा display मिलता है और साथ में battery backup भी आपको बहुत ही powerful मिलता है तो इस हिसाब से ये phone बहुत ही अच्छा होगा और इस phone के अगर हम price range को guess करें कि ये किस price range में इंडिया में launch हो सकता है तो साथ हमें लगता है कि ये phone आपको 18,000 के आसपास मिल जाएगा तो देखते हैं कि ये phone किस price range में launch करता है और आपको क्या लगता है कि Samsung Galaxy A41 को किस price range में launch होना चाहिए आप नीचे मुझे comment करके जरूर बताइए तो दोस्तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगाओ तो आप मैंने चैनल को subscribe करके हमें support कर सकते हैं तो मिल देंगले वीडियो में, thanks for watching